So hello everyone, welcome to Filmopedia. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Avengers कैंग डायनेस्टी और मल्टीवर्सल सागा के फ्यूचर के बारे में। सो, अभी रिसेंटली ऐसे रिपोर्ट्स निकल के आई है कि मार्वल Avengers कैंग डायनेस्टी के टाइटल को ड्रॉप करने वाली है और Avengers 5 अब कैंग डायनेस्टी के नाम से पुकारा नहीं जाएगा और कैंग के विलन को मोस्ट प्रोबेबली मार्वल ने रिटायर कर दिया है और अब आप कैंग के नाम को शायद ही एमसीयू के अंदर सुनोगे कभी। कैंग की स्टोरी लोकी सीजन टू के साथ खत्म हो गई है और अब मार्वल स्टूडियोज को Avengers 5 के लिए एक और विलन की जरूरत है। अब कुछ ऐसे रिपोर्ट्स निकल के आ रहे हैं कि मार्वल सीक्रेट वॉर्स की स्टोरी लाइन से पहले Avengers 5 तो बनाना चाहती है, जिसके अंदर वो किसी थ्रो अवे विलन को ला सकती है, क्योंकि मार्वल डायरेक्टली सीक्रेट वॉर्स के अंदर जंप नहीं करना चाहती है, क्योंकि अभी तक मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंदर Avengers एंड गेम के बाद कोई भी Avengers टीम अच्छे से स्टैब्लिश नहीं की गई है। इसलिए मे बी Avengers 5 के अंदर एक Avengers टीम स्टैब्लिश की जाएगी, जिसके बाद ये Avengers team directly lead up करेगी towards the movie Secret Wars. और अभी रिसेंटली ऐसे रिपोर्ट्स निकल के आए हैं कि सीक्रेट वॉर की तरफ दो मूवीज लीड अप करने वाली है, जिन मूवीज को मार्वल जल्दी अनाउंस करेगी और वो दोनों मूवीज होने वाली है Black Panther 3 and a movie on Scarlet Witch. Marvel के ऐसे प्लान्स थे कि वो डॉक्टर डूम को वकांडा फॉरएवर के अंदर ही ऐड करेंगे, पर अब लगता है कि वकांडा फॉरएवर के बाद ब्लैक पैंथर 3 के अंदर डॉक्टर डूम को एज अ मेन विलन हम देखेंगे, जो मूवी डायरेक्टली लीड अप करेगी into the Secret Wars. Secret Wars से पहले आपको डॉक्टर स्ट्रेंज 3 और स्कारलेट विच के ऊपर भी एक सोलो प्रोजेक्ट देखने को मिल सकता है, जो मूवीज भी सीक्रेट वॉर्स की तरफ लीड अप करेगी। स्कारलेट विच की मूवी भी एक Avengers लेवल मूवी हो सकती है, जिस मूवी के अंदर हम Avengers वर्सेस एक्समैन को देख सकते हैं। ऐसी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि Avengers 5 के अंदर हम काफ़ी सारे एक्समैन के टीम मेंबर्स को भी Avengers का पार्ट बनते हुए देखें, क्योंकि अभी डेडपुल 3 के आने के बाद मोस्ट प्रोबेबली डेडपुल और वुल्वरिन जैसे कैरेक्टर्स भी Avengers के पार्ट बनेंगे और ये सारे कैरेक्टर्स में भी एक दूसरे के अगेंस्ट जा सकते हैं स्कारलेट विच की मूवी के अंदर। और स्कारलेट विच की मूवी में भी एक हाउस ऑफ एम जैसी मूवी हो सकती है, जहां पर स्कारलेट विच सारे के सारे एक्समैन को खत्म कर देती है। तो ऐसा कुछ हमें स्कारलेट विच की मूवी में देखने को मिल सकता है। सभी मार्वल से रिलेटेड मल्टीवर्स सागा में कुछ भी फिक्स नहीं है, बहुत सारे चीजें ऑन द गो चेंज हो सकती है। बाकी अभी ये कंफर्म नहीं है कि Avengers 5 का विलन कौन होगा। आई पर्सनली थिंक कि Avengers 5 के अंदर मे बी किसी एक्समैन के विलन को बनाया जा सकता है, मे बी या मैग्नेटो या फिर मार्वल पुराने एक्समैन के विलन जैसे कि अपोकलिप्स को वापस ला सकता है to be the villain of Avengers 5। बाकी आप किस विलन को Avengers 5 का विलन बनते हुए देखना चाहते हो ये मुझे कमेंट्स पर लिखकर बताना ना भूलें। Avengers 5 का विलन मे बी गैलेक्टस और सिल्वर सर्फर में से कोई भी एक हो सकता है, क्योंकि Avengers 5 से पहले आपको फैंटास्टिक फोर की मूवी देखने को मिलेगी, जिसके अंदर हमें गैलेक्टस और सिल्वर सर्फर देखने को मिलेगा। तो मे बी वो दोनों कैरेक्टर्स वहां से कंटिन्यू करके Avengers 5 के अंदर देखने को मिल सकते हैं। बाकी अभी कुछ कंफर्म नहीं है कि Avengers 5 का विलन कौन बनेगा, पर जो भी विलन Avengers 5 का होगा वो एक थ्रो अवे विलन होगा, क्योंकि इवेंचुअली आपको सीक्रेट वॉर्स की तरफ बिल्डअप करना है, जिसका मेन विलन डॉक्टर डूम होगा। बाकी आप किस विलन को Avengers 5 का विलन बनते हुए देखना चाहते हो कैंग के अलावा, ये मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलें। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर हमारे चैनल पर पहले आए थे तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। As always thanks for watching.